Bihar ITI अनुदेशक भर्ती के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट जो है निकल के सामने आई है और कह सकते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस है, जहां की जिन भी कैंडिडेट्स ने एग्जामिनेशंस दिया था उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये वीडियो होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे कुछ साथियों के जो है एप्लीकेशन नंबर, मतलब कहें तो उनका फॉर्म Reject कर दिया गया है। ठीक है, यहाँ पे देख पाइएगा आवेदन जो है क्या कर दिया गया है, निरस्त कर दिया गया है। यहाँ पे संख्याएं जो है लंबी संख्याएं हैं, कहने का मतलब कि साढ़े छः सौ के आसपास जो है यहाँ पे कैंडिडेट्स को जो है Reject कर दिया गया है। क्यों Reject किया गया है ये आपको बता दें, बट उसके पहले एक अपडेट और दे दें आप लोगों को कि जो आपका बिहार अनुदेशक भर्ती डिग्री और डिप्लोमा वालों का है, उनका एक से लेकर के नौ जनवरी के बीच में और एक नौ को भी, मतलब एक तारीख से लेकर के नौ तारीख तक जो है एग्जामिनेशंस हो रहे हैं। तो admit card download नहीं किए होंगे तो admit card download आप लोग अपना कर लीजिएगा। ठीक है, अलग अलग सेंटर्स भागलपुर, पटना, ये सब सेंटर्स बनाए गए हैं और सभी ट्रेड्स के ग्रुप वाइज हो रहे हैं अलग अलग दिनों में। ठीक है, तो यहाँ पे देख लीजिए क्या अपडेट है। विज्ञापन संख्या बता दें तो सात बटा दो हज़ार तेईस से लेकर के छत्तीस बटा दो हज़ार तेईस का ये जो है कौन कौन सा इसमें ट्रेड आ जाएगा, तो सात बज सात बटा दो हज़ार तेईस से लेकर के जो ये एडवर्टीजमेंट नंबर है सारे ट्रेड्स आएंगे, जितने भी आईटीआई के जितने भी ये थे भर्ती आई हुई थी। देखिए मैसनिस्ट, आरएससी सभी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए आप लोग का यहाँ तक, ठीक है, ये आपका सी ए ई डी, ठीक है, छत्तीस तक है। तो इसमें जो है आपका व्हीकल ड्राइवर वाला कवर नहीं होगा इस नोटिस में, क्योंकि ये छत्तीस तक ही लिया गया है ना, तो व्हीकल ड्राइवर जो हो गया सैंतीस वाला नहीं होगा, और फिर अड़तीस से तो इधर जो था आपका I mean ये डिग्री वालों का था, इस वजह से इन लोगों का भी इसमें नहीं कहा गया है, ये सिर्फ आईटीआई वालों के एक ट्रेड जो मैं बताया उसको छोड़ करके। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या दिया गया है समझिएगा। देखिए यहाँ पे बोला गया है कि चार सात से लेकर के तीन अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन प्राप्त किया गया था, मतलब ऑनलाइन आवेदन करवाया गया था। उसके बाद देखिए दिया गया है कि उसके अनुसार जो समय सारणी दी गई थी उसके अनुसार जो है परीक्षा आयोजित भी की गई थी, जो कि सीबीटी के माध्यम से आप लोग का एग्जामिनेशन ऑनलाइन एग्जाम दिए थे, वो चीज़ें को यहाँ पे जिक्र किया गया है। उसके बाद देखिए दिया गया है कि दिनांक पाँच नौ दो हज़ार तेईस द्वारा प्राप्त प्रारंभ परामर्श के आलोक में राष्ट्रीय व्यवसाय प्रमाण पत्र धारक मतलब एनसीवीटी के साथ साथ जो एससीवीटी योग्यताधारी अभ्यर्थियों को मान्य किए जाने का निर्देश प्राप्त हुआ था। ठीक है, मतलब कि एनसीवीटी को तो अलाउ किया गया था, बट अनफॉर्चुनेटली एससीवीटी को, एससीवीटी वाले कैंडिडेट्स को अलाउ नहीं किया था स्टार्टिंग में। बट ये जो देख रहे होंगे यहाँ पे पात्रांक ये और इस डेट को ये अलाउ किया गया था किसको, तो एससीवीटी कैंडिडेट्स को भी अलाउ कर दिया गया था। और फिर यहाँ पे देखिएगा तो सोलह दस दो हज़ार तेईस द्वारा उक्त विज्ञापनों में संशोधन कर अभ्यर्थियों से दिनांक बीस दस दो हज़ार तेईस से लेकर के तीन ग्यारह दो हज़ार तेईस तक आवेदन करने का पुनः मौका दिया गया था। मतलब कि इसमें जो भी था त्रुटि उसको संशोधन करके बीस दस से बीस अक्टूबर से लेकर के तीन नवंबर तक आवेदन करने का पुनः मौका दिया गया था। ये सभी चीज़ें आप लोगों को भी पता है। उसके बाद देखिए क्या दिया गया है कि दिनांक सोलह दस दो हज़ार तेईस से प्रकाशित आवश्यक सूचना की कंडिका इतना एक और दो के अनुपालन के बिंदु पर उक्त विस्तारित अवधि में प्राप्त आवेदन, ठीक है, प्राप्त ऑनलाइन आवेदन के साथ संलग्न शैक्षणिक प्रमाण पत्र की स्क्रूटनी की गई। ठीक है, तो इस बीच जो आवेदन करवाए गए थे, मतलब 20/10 से लेकर के 3/11 तक जो आवेदन करवाए गए थे, तो उनका जो ऑनलाइन आवेदन कराया गया तो उसमें जो शैक्षणिक प्रमाण पत्र जो मांगा गया तो उसका स्क्रूटनी किया गया, मतलब उसका जो है प्रमाण पत्रों का जांच किया गया। और उसके बाद फिर जो है कुछ कैंडिडेट्स की जो है मतलब कि इनवैलिड सर्टिफिकेट्स वगैरह मिले, जिसके कारण जो है उन लोगों का आवेदन क्या कर दिया गया है, निरस्त कर दिया गया है। ठीक है, और उनकी अभ्यर्थिता जो है क्या कर दी गई, तो समाप्त कर दी गई है। अब ऐसे में, ठीक है, ऐसे में आप लोगों को क्या करना होगा कि देखिए यहाँ पे कहा गया है कि अगर किन्हीं को ऑब्जेक्शन अगर रेज करना है तो उसके लिए भी यहाँ पे बताया गया है। उसके पहले यहाँ लिस्ट दिखा दें तो ये सारे लिस्ट हैं कैंडिडेट्स। देखिए यहाँ पे अलग अलग ट्रेड पोस्ट नेम यहाँ हो गया, ये एप्लीकेशन नंबर देखिए, ये एप्लीकेशन नंबर हो गया, फिर यहाँ पे नेम हो गया, फादर्स नेम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया और यहाँ पे एडवर्टीजमेंट नंबर, ठीक है, सीरियल वाइज दिया गया है। ये पूरा pdf आपको टेलीग्राम ग्रुप में मैं प्रोवाइड कर दूंगा वैसे, तो इसमें अपना नाम देख लीजिएगा है कि नहीं है। तो देखिए यहाँ पे मैं पढ़ दूँ, वैसे अयोग्य अभ्यर्थी की कारण सहित विवरणी इस लिंक पर दी गई। तो ये जो लिंक है इस पे अगर आप देखना चाहते हैं क्या कारण से आपका Reject किया गया तो ये लिंक पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। ऐसे यहाँ पे नोट डाउन कर लीजिए, आप वेब ब्राउजर में इसको टाइप कर लीजिएगा। आपत्ति दर्ज करने हेतु डाला जा रहा है, ठीक है, तो इनको जो है जो कैंडिडेट्स इनको रद्द किया गया उनको आपत्ति दर्ज करने का भी एक मौका दिया जा रहा है। अभ्यर्थी अपना application number, registered mobile number एवं जन्मतिथि डालकर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर प्राप्त ओपीटी के माध्यम, ओटीपी के माध्यम से लॉगिन कर सकते हैं। और लॉगिन करने के बाद वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएगा और आपको लगेगा कि आप संतुष्ट हो लेंगे। कहा गया है कि इन चीज़ों को जो भी अयोग्य अयोग्यता है उससे आप संतुष्ट हो जाइए। अगर किसी प्रकार की मान लीजिए त्रुटि दिखता है या फिर असहमत हैं आप या असंतुष्ट हैं तो उसका डेट दे दिया गया है 3 जनवरी से लेकर के 5 जनवरी के बीच जो है आप शाम के शाम, शाम के छः बजे तक आप रेज ऑब्जेक्शन बटन पर क्लिक करके अपना जो है आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। और कहा गया है कि देखिए उक्त ऑनलाइन ऑब्जेक्शन के अतिरिक्त किसी भी प्रकार का ईमेल या निबंधित कार्ड, डाक या कुरियर पर विचार नहीं किया जाएगा। तो आपको रेज करना कैसे करना होगा, इस लिंक के माध्यम जो लिंक दिया गया है ऐसे डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर देंगे हम लिंक, इस लिंक पर क्लिक करके अपना मोबाइल नंबर, एप्लीकेशन नंबर, जन्मतिथि डाल करके आप लॉगिन करके वहाँ पे आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। और यहाँ पे नोट कर लीजिए, ये देखिए ध्यानपूर्वक समझ ले क्या कहा गया। देखिए एससीवीटी धारक, जो भी एससीवीटी धारक हैं, अभ्यर्थी होने का स्पष्ट प्रमाण या साक्ष्य ऑनलाइन ऑब्जेक्शन में अपलोड किए जाने पर ही आपत्ति पर विचार किया जाएगा। मतलब कि आप एससीवीटी धारक हैं, एससीवीटी कैंडिडेट हैं, उसका स्पष्ट प्रमाण आपको ऑनलाइन ऑब्जेक्शन में अपलोड करना होगा, उसके बाद ही जो है आपके आवेदन पर विचार किया जाएगा। ठीक है, तो सर्टिफिकेट के अभाव में I think यहाँ पे जो है बच्चों के I mean जो है उम्मीदवारी रद्द की गई है। तो ये देख लीजिएगा किन्हीं के पास सर्टिफिकेट अगर नहीं अपलोड कर पाए होंगे या गलत कर दिए होंगे तो उसके कारण किया गया, आप लोग अपना जिसका भी सही है वो अपना अपलोड कर दें। और ये रहा लिस्ट टोटल, ठीक है, तो ये सारे रिजेक्टेड कैंडिडेट्स हैं यहाँ देख लीजिए, और बहुत लंबी संख्याएं हैं। चलिए नीचे चलते हैं। देखिए मैं नीचे बढ़ते जा रहा हूँ।
तो साढ़े छः सौ मैं कह रहा था, जबकि यहाँ टोटल एग्जैक्ट फिगर कितना है, छः सौ सतासी टोटल यहाँ पे कैंडिडेट्स को रद्द कर दिया गया है। तो आपत्ति आप लोग दर्ज कर सकते हैं, जो जो भी यहाँ पे गलत तरीके से मतलब जो यहाँ पे ये हुए होंगे आवेदन जिनकी रद्द की गई होगी। तो चलिए आज के लिए इतना ही साथियों। अब इस तरह के अपडेट्स फर्दर पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। Thank you so much, have a nice day.